देखिए 3.3 का फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, का फर्स्ट पार्ट कह रहा है कि 3 resistors of 1 ohm, 2 ohm and 3 ohm. पहले तीन रेजिस्टेंस है, एक आपका है R one is equal to 1 ohm, R two is equal to 2 ohm और R three is equal to 3 ohm. ये <clears throat> तीन रेजिस्टेंस है, आर कंबाइंड इन सीरीज, इन्हें सीरीज में जोड़ा गया है। तो पहले तो कह रहे हैं what is the total combination of the resistances. तो equivalent cap, equivalent, equivalent resistance निकालना होगा। क्या फॉर्मूला होता है, R is equal to R one plus R two plus, ये ध्यान रखिएगा इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस इन सीरीज और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इन सीरीज दोनों उल्टा होते हैं, ठीक है, उसमें वन अपॉन सी होता है, ये कंफ्यूज मत होना। तो 1 plus two plus three is equal to 6 ohm, यानी टोटल रेजिस्टेंस कितना है सीरीज का, 6 ओम। अब कह रहे हैं कि पहले जोड़ देते हैं इसको, है ना, जोड़ देंगे ज़्यादा समझ में आ जाएगा। इसको नोट करिए पहले आप, हो गया। अब देखिए ये 6 ओम हो गया ना। अब देखिए ये ज़रा सर्किट को जोड़ देते हैं, सर्किट के जोड़ने से ये ज़्यादा आसान पड़ जाएगा। ये एक बैटरी है, सेल है। अब सेल के इंटरनल रेजिस्टेंस के बारे में बात कर नहीं रहे इसलिए हम बनाएंगे भी नहीं, ठीक है। और ये यहाँ पर करंट सप्लाई दे रही है, किसको, तीन रेजिस्टेंसेस को दे रही है, और they are connected in series, ये सीरीज में जुड़े हुए हैं। ये रेजिस्टेंस आर वन है, ये रेजिस्टेंस are to है, ये रेजिस्टेंस आर थ्री है। <clears throat> क्वेश्चन बोल रहा है कि if the combination is connected to the battery, अगर ये बैटरी से जोड़ दिया जाए आप 12 वोल्ट, ये जो बैटरी का ई एम एफ है वो 12 वोल्ट से जोड़ दिया, 12 वोल्ट है, and negligible internal resistance, obtain the potential drop. देखिए potential drop in each resistance बात की बात है, पहले तो सर्किट में टोटल करंट निकालनी पड़ेगी ना, <clears throat> तो total current in the circuit निकाली जाए, आई क्या होगा, ई अपान टोटल रेजिस्टेंस, ये टोटल करंट हो जाएगी। टोटल आई ई बोले तो 12 और आर बोले तो 6, यानी कि टोटल करंट कितनी फ्लो हो रही है, 2 एम्पियर की। जरा ध्यान से देखिएगा, 2 एम्पियर की करंट ऐसे फ्लो हो रही है। एक्चुअली करंट फ्लो हो रही मतलब कौन चल रहा है, <clears throat> चार्ज चल रहा है, और चार्ज चल रहा है तो कौन चला रहा है, बैटरी चला रही है। तो बैटरी चला रही है तो कैसे चला रही है, डंडा लेके दौड़ा रही है, कैसे चला रही है, अपनी एनर्जी से धक्का मार रही है, ठीक है, हैं क्या हो गया, ज-, हर वर्ड को वो उस पर मत ले जाया करिए कि भाई वो आप सेल बोल, आप बैटरी बोले तो सेल है, तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। हमने इसका नाम दे दिया बैटरी। बहुत लोग अपने पतला सा लड़का होता है उसके बहादुर सिंह, और वो पता ससुरा उठा नहीं पाता 1 किलो का पाट, उसका नाम बहादुर सिंह है। सूखा यादव, और मोटे हैं, नाम सूखा है, गोबरे नहीं, हम ऐसे ऐसे नाम सुने हैं ना, <laughs> तो वो तो ठीक है। इसको बैटरी समझा जाए, इट इज बैटरी। क्या है ये, चलेगा, नाम रख दिया बैटरी इसका। अब सुनिए ध्यान से, जब यहां पर करंट फ्लो होगी तो ये रेजिस्टेंस एनर्जी खर्च करेंगे। तो हमने कहा कि सपोज इसका पोटेंशियल डिफरेंस V1 है, इसका V2 है और इसका V3 है। तो आप पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए W अपान Q मत लगा देना, समझी बात ही नहीं समझी, जिस फॉर्म में है वही फॉर्म तो लगाओगे। तो V1 कैसे निकलेगा, I R one, I बोले तो टू, आर वन बोले तो वन, यानी कि टू वोल्ट। We to कितना निकलेगा, I R to, आई बोले तो टू, are to बोले तो टू, तो बोले फोर वोल्ट। We three कैसे निकलेगा, I R three, आई बोले तो टू, ये बोले तो थ्री, यानी सिक्स वोल्ट। अब देखो छः चार दस दो बारह वोल्ट हुई कि नहीं हुई। क्योंकि सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं है इसलिए सेल कोई भी एनर्जी खुद कंज्यूम नहीं करी है, बड़ी दानी प्रवृत्ति की है, सब बांट दिया, लो बेटा ले जाओ, ठीक है, वही ले गए।